प्रिय दोस्तों, आज संसार में बहुत सी शिक्षाएँ हैं। यदि धार्मिक शिक्षाओं की बात करें तो बहुत सारी शिक्षाएँ हमें दी जाती हैं, पर कौन सी शिक्षा सही है और कौन सी शिक्षा सही नहीं है, आप कैसे इसमें भेद करेंगे? ये एक बड़ा कठिन काम है, परंतु परमेश्वर का वचन हमें इसमें सहायता करता है कि हम जानें कि परमेश्वर का वचन वास्तविकता में क्या कहता है। दोस्तों, इस भेद को और इस अंतर को परखने में, जिसे एक भविष्यवक्ता या झूठे भविष्यवक्ता के रूप में हम विभाजित कर सकते हैं, जानने के लिए आइए मेरे साथ इस अध्ययन में शामिल हो जाएँ और उन भेदों को समझें जो इस बात को समझने में हमारी सहायता करेगा। प्रिय मित्रों, नमस्कार। आज के Satya Vachan बाइबल अध्ययन में आपका स्वागत है। मैं आशा करता हूँ कि आप परमेश्वर में सुरक्षित हैं और परमेश्वर के वचन का मनन करने के लिए तैयार बैठे हैं। आपको ज्ञात है कि हम इन दिनों Jeremiah नबी के द्वारा दिए गए परमेश्वर की भविष्यवाणियों पर मनन कर रहे हैं, जो परमेश्वर के शाप और योजना को प्रकट करता है। आज हम देखेंगे कि परमेश्वर कैसे अपनी योजना को पूरी करने के लिए किसी भी मनुष्य का उपयोग कर सकता है, चाहे वह परमेश्वर को जानता हो या ना जानता हो। नबूकदनेस्सर एक अविश्वासी राजा था जो इस्राएल के परमेश्वर को नहीं जानता था। परमेश्वर उसे अपना दास कहता है और उसे अपनी योजना को पूरी करने के लिए उसे उपयोग करता है। दोस्तों, आप और मैं परमेश्वर से प्रश्न नहीं पूछ सकते और ना ही हम उसकी योजना को जान सकते हैं। बस हमें एक काम करना है कि जो परमेश्वर करता है या कहता है या कर रहा है, उस पर विश्वास करना है। आज हम यह भी जानेंगे कि धार्मिक अन्याय समाज के लिए सबसे खतरनाक है। धार्मिक अगुओं के बारे में हम जानेंगे कि यदि वे चाहें तो लोगों को नैतिकता में ऊंचा उठा सकते हैं या फिर उन्हें नैतिकता में ही गर्त में डाल सकते हैं। परमेश्वर का वचन कहता है कि हमें उनकी बातों पर बुद्धिमानी से विचार करना चाहिए। तो चलिए मित्रों, इन महत्वपूर्ण विषयों पर हम अपना अध्ययन आरंभ करते हैं।
मित्रों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम इन दिनों यिर्मयाह की पुस्तक से अध्ययन कर रहे हैं। आज हम अपने अध्ययन को यिर्मयाह की पुस्तक 26 अध्याय उसके 12 पद से आरंभ करेंगे। आइए हम पढ़ते हैं यिर्मयाह 26 उसके 12 और 13 पद। यहाँ पर लिखा है, तब यिर्मयाह ने सब हाकिमों और सब लोगों से कहा, जो वचन तुमने सुने हैं उसे यहोवा ही ने मुझे इस भवन और इस नगर के विरुद्ध भविष्यवाणी की रीति पर कहने के लिए भेज दिया है। इसलिए अब अपना चाल चलन और अपने काम सुधारो और अपने परमेश्वर यहोवा की बात मानो। तब यहोवा उस विपत्ति के विषय में जिसकी चर्चा उसने तुमसे की है पछताएगा। यिर्मयाह ने परमेश्वर के दंड का कारण स्पष्ट किया। मेरे मित्रों, हम स्मरण रखें कि यरूशलेम और मंदिर के ध्वंस किए जाने की भविष्यवाणी के कारण यिर्मयाह को ईश निंदा का दोषी ठहराया गया था। उसे झूठा शिक्षक घोषित किया गया। झूठे भविष्यद्वक्ताओं के वचन के अनुसार परमेश्वर अपने भवन को कभी भी ध्वंस नहीं होने देगा। मंदिर परमेश्वर का भवन था और यरूशलेम परमेश्वर का नगर था, अतः परमेश्वर उन्हें कभी नष्ट नहीं होने देगा। परंतु यिर्मयाह कहता है, तुम लोग झूठ बोल रहे हो, तुम धर्म और नैतिकता को अलग कर रहे हो। रूढ़िवादियों की भी यही समस्या है। वे परमेश्वर के वचन को अंधविश्वास बना देते हैं। मेरे विचार में मुझसे बड़ा रूढ़िवादी कोई नहीं है। लोग कहते हैं कि मैं अपने रूढ़िवाद में पीछे झुक जाता हूं, परंतु मैं भी कहता हूं कि विश्वास को नैतिकता से अलग करना अनुचित है। चाहे आप कितने भी रूढ़िवादी क्यों ना हो, आप धर्म और परमेश्वर के वचन को सौभाग्य का मंत्र बना सकते हैं। मुझे एक सैनिक की कहानी याद आती है। वह नए नियम की पुस्तक को अपने कमीज की जेब में रखता था। एक दिन उसके सीने में गोली लगी, परंतु वहां नया नियम था, अतः गोली वहां रुक गई। अब उस गोली को नए नियम की पुस्तक ने इसलिए नहीं रोका कि वह परमेश्वर का वचन था। वहां यदि कोई और पुस्तक होती तो भी ऐसा ही होता। यह कैसी मूर्खता की बात है कि परमेश्वर के वचन को पूजा का केंद्र बनाया जाए। मेरे मित्रों, हम अपने आचरण को परमेश्वर के वचन की शिक्षा से अलग नहीं कर सकते हैं और फिर हम आशा करते हैं कि वह हमें आशीष दे। वे झूठे भविष्यद्वक्ता ऐसा ही कर रहे थे। आज अनेक लोग कहते हैं, मैं अपनी शिक्षाओं में रूढ़िवादी हूं, अतः मुझे कोई हानि नहीं होगी। हमें हानि होगी। यदि हम परमेश्वर से दूर हो जाएं तो वह हमें अवश्य दंड देगा।
मैं फिर कहता हूँ कि झूठे भविष्यद्वक्ता और याजक यिर्मयाह की हत्या के प्रति दृढ़ संकल्पित थे, परंतु हाकिमों ने यिर्मयाह का पक्ष लिया और वह मौत के मुंह से निकल आया। हाकिम उसकी बात सुनना चाहते थे। मेरा अनुभव यह है कि जब आत्मिक अधिकारी भ्रष्ट और पतित हो जाता है, तब वह परिस्थिति राजनेताओं के भ्रष्ट और पतित होने से कहीं अधिक बुरी हो जाती है। जब नागरिक अधिकारी भ्रष्ट हो तो बुरा होता है, परंतु जब धर्म के अगुए भ्रष्ट हो जाएं तो बहुत बुरा होता है। मैं आपको स्मरण दिलाना चाहता हूं कि प्रभु यीशु को क्रूस पर चढ़ाने वाले वास्तव में याजक धर्म के अगुए थे। धर्म के अगुए बल दे रहे थे कि उसे मार डालना चाहिए। वे ही जनता को प्रेरित कर रहे थे कि वे चिल्लाए, उसे क्रूस दो। इसी प्रकार यिर्मयाह के समय में धर्म के अगुए उसे मार डालना चाहते थे। यहाँ एक और भ्रम का अनावरण होता है। कहा जाता है कि जनता की आवाज परमेश्वर की आवाज होती है। जनता की राय अंतिम तथ्य मानी जाती है, परंतु जनता तो दुचित्ती होती है। आज वे एक नेता के पीछे हैं, कल वे किसी और के पीछे होंगे। वे एक महामूर्ख और महादुष्ट को चुन लेंगे। जनता की आवाज अधिकार का सबसे पतित आधार है। मैं परमेश्वर का आभारी हूं कि उसने प्रभु यीशु को जनता के वोटों पर राजा होने के लिए नहीं छोड़ा है। यदि ऐसा होता तो प्रभु यीशु कभी अपने राज की स्थापना नहीं कर पाता। यहूदा के अंतिम दुखद दिनों में परमेश्वर कहता है कि जनता गलत है, हाकिम गलत हैं, याजक गलत हैं और भविष्यद्वक्ता गलत हैं। यिर्मयाह स्वयं अपने बारे में आश्वस्त नहीं है, परंतु वह यह तो निश्चय ही जानता है कि वह परमेश्वर का वचन सुना रहा है। परमेश्वर का वचन एकमात्र और अंतिम अधिकार है। आज मनुष्य राशियों में और राशिफल की ओर निगाहें लगाए हुए है, जिसकी मूर्खता का हम उल्लेख भी कर चुके हैं। परंतु हम विश्वासियों वरन पादरियों और अगुओं को देखते हैं जो कहते हैं कि वे ही परम अधिकारी हैं। मैं यिर्मयाह की पुस्तक को आंखों पर रखता हूं, क्योंकि मैं स्वीकार करता हूं कि मैं जितना अधिक परमेश्वर के वचन को पढ़ता हूं, उतना ही अधिक मुझे यह बोध होता है कि मैं परमेश्वर के वचन का अज्ञानी हूं। मुझे बड़ी बेचैनी होती है जब मैं देखता हूं कि कुछ लोग अपने आप को परमेश्वर के वचन का अधिकारी कहते हैं। कहा जाता है कि सुकरात अपने आप को एथेंस का सबसे बड़ा बुद्धिमान मनुष्य कहता था। जब उससे पूछा गया कि वह ऐसा कैसे कह सकता है, तो उसने कहा कि उसे यह बोध हो गया है कि उसका ज्ञान व्यर्थ है।
मैं आज एक ही दावा कर सकता हूं कि मैं जानता हूं कि मैं परमेश्वर के वचन के संबंध में अज्ञानी हूं। एक अरबी कहावत है, वह जो जानता नहीं और जानता नहीं कि वह कुछ नहीं जानता, वह मूर्ख है, उसे त्याग दो। वह जो कुछ नहीं जानता और जानता है कि वह कुछ नहीं जानता, वह बालक है, उसे शिक्षा दो। वह जो कुछ जानता है और कुछ जानता नहीं कि वह कुछ जानता है, वह सो रहा है, उसे जगाओ। वह जो कुछ जानता है और जानता है कि वह जानता है, वह बुद्धिमान है, उसका अनुसरण करो। मैं पहली तीन युक्तियों को स्वीकार करता हूं, अंतिम उक्ति को नहीं, क्योंकि मेरे विचार में हम ज्ञानवान नहीं हैं। यिर्मयाह ऐसा ही था। यदि वह कुछ जानता था तो केवल परमेश्वर का वचन। यद्यपि झूठे भविष्यद्वक्ता कहते थे कि कोई हानि नहीं होगी, यिर्मयाह परमेश्वर के वचन पर विश्वास करता था कि कुछ होगा। अब हम आते हैं अध्याय 27 में। अध्याय 27 में सब जातियों के लिए संदेश है कि वे बेबीलोन का आधिपत्य स्वीकार कर लें। इस बार उसका संदेश सजीव है। यिर्मयाह की पुस्तक 27 उसके 2 और 3 पद में लिखा है, यहोवा ने मुझसे यह कहा, बंधन और जुए बनवाकर अपनी गर्दन पर रख, तब उन्हें एदोम और मोआब और अम्मोन और सोर और सीदोन के राजाओं के पास उन दूतों के हाथ भेजना जो यहूदा के राजा सिदकिय्याह के पास यरूशलेम में आए हैं। परमेश्वर सब जातियों को बताना चाहता है कि वह सृजनहार है और जिसे चाहता है उसे अधिकार देता है। तब यिर्मयाह 27 के 6 में आगे लिखा है, अब मैंने ये सब देश अपने दास बेबीलोन के राजा नबूकदनेस्सर को आप ही दे दिए हैं और मैदान के जीव जंतुओं को भी मैंने उसे दिया है कि वे उसके अधीन रहें। यद्यपि परमेश्वर ने सब जातियों को स्पष्ट कह दिया कि वे बेबीलोन के राजा को आत्मसमर्पण कर दें, परंतु उन्होंने नहीं सुना। यदि वे यिर्मयाह की बात मान लेते तो हजारों जानें बच जाती। यिर्मयाह 27 के 8 में लिखा है, पर जो जाति व राज्य बेबीलोन के राजा नबूकदनेस्सर के अधीन न हो और उसका जुआ अपनी गर्दन पर न ले ले, उस जाति को मैं तलवार, महंगी और मरी का दंड उस समय तक देता रहूंगा जब तक उसको उसके हाथ के द्वारा मिटा ना दूं। यहोवा की यही वाणी है। अब हम आगे देखते हैं झूठा भविष्यद्वक्ता हनन्याह।
अध्याय 28 जुओं की भविष्यवाणी ही है। हनन्याह नामक एक भविष्यद्वक्ता था जो यिर्मयाह की भविष्यवाणी का खंडन करता था और कहता था कि वही स्वयं परमेश्वर का सच्चा वचन सुनाता है। तो आइए पढ़ें यिर्मयाह 28 उसके 2 से 4 पद में लिखा है, इसराइल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यूँ कहता है कि मैंने बेबीलोन के राजा के जुए को तोड़ डाला है। यहोवा के भवन के जितने पात्र बेबीलोन का राजा नबूकदनेस्सर इस स्थान से उठाकर बेबीलोन ले गया, उन्हें मैं 2 वर्ष के भीतर फिर इसी स्थान में ले आऊंगा। मैं यहूदा के राजा यहोयाकीम का पुत्र यकोन्याह और सब यहूदी बंदियों को भी जो बेबीलोन गए हैं इस स्थान में लौटा ले आऊंगा, क्योंकि मैंने बेबीलोन के राजा के जुए को तोड़ दिया है। यहोवा की यही वाणी है। मेरे मित्रों, यिर्मयाह स्पष्ट करता है कि हनन्याह परमेश्वर का भेजा हुआ भविष्यद्वक्ता नहीं है और वह झूठा संदेश सुनाता है। हनन्याह ने यिर्मयाह की गर्दन पर से जुआ उतार कर तोड़ दिया और कहा, यहोवा यूँ कहता है कि इसी प्रकार से मैं पूरे 2 वर्ष के भीतर बेबीलोन के राजा नबूकदनेस्सर के जुए को सब जातियों के गर्दन पर से उतार कर तोड़ दूंगा। इसे हम पद 11 में देख पाते हैं। परमेश्वर ने कहा कि उसे बता दिया जाए कि उसका दंड यह होगा कि वह एक ही वर्ष में मर जाएगा। देखिए फिर क्या हुआ। यिर्मयाह 28 उसके 15 से 17 पद में लिखा है, यिर्मयाह नबी ने हनन्याह नबी से यह भी कहा, हे हनन्याह, देख, यहोवा ने तुझे नहीं भेजा, तूने इन लोगों को झूठी आशा दिलाई है, इसलिए यहोवा तुझसे यूं कहता है, देख, मैं तुझको पृथ्वी के ऊपर से उठा दूंगा, इसी वर्ष में तू मरेगा, क्योंकि तूने यहोवा की ओर से फिरने की बातें कही हैं। इस वचन के अनुसार हनन्याह उसी वर्ष के 7वें महीने में मर गया। जी हाँ, जैसा परमेश्वर ने कहा था वैसा ही हुआ, वह मर गया। आप सोचेंगे कि उसे देखकर लोग सतर्क हो जाएंगे और कहेंगे यिर्मयाह ही सही है, वही परमेश्वर का वचन सुना रहा है। परंतु उन्होंने विश्वास नहीं किया और परमेश्वर के वचन का विरोध करते रहे। यहूदा झूठी बातों पर विश्वास करता रहा और आज हम भी अपने इतिहास में यही करते आए हैं। किसी ने इंग्लैंड के एक महान विधिवेत्ता ग्लेस्टोन से पूछा, एक महान राजनेता की क्या पहचान है? उन्होंने उत्तर दिया, वह जानता होगा कि परमेश्वर आने वाले 50 वर्ष किस दिशा में चलेगा। मेरे मित्रों, दुख की बात तो यह है कि हमने परमेश्वर के वचन को अनदेखा किया है। अब हम आगे बढ़ते हैं अध्याय 29 में, जिसका विषय है पहली बंधुआई के लोगों के लिए आशा का संदेश।
यिर्मयाह का प्रोत्साहन भरा पत्र है। यिर्मयाह की पुस्तक उनतीस उसके एक में लिखा है, उसी वर्ष यिर्मयाह नबी ने इस आशय की पत्री उन पुरनियों और भविष्यद्वक्ताओं और साधारण लोगों के पास भेजी जो बंदियों में से बचे थे, जिनको नबूकदनेस्सर यरूशलेम से बेबीलोन को ले गया था। दूसरे राजाओं की पुस्तक चौबीस अध्याय उसके दस से सोलह में जो लोग बंधुआई में चले गए थे उनको लिखा यिर्मयाह का पत्र इस अध्याय उनतीस में दिया गया है। यहूदा का पूर्ण विस्थापन ग्यारह वर्ष बाद हुआ था। इसे हम दूसरे राजाओं की पुस्तक पच्चीस अध्याय एक से सात पद में पाते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं उनके लिए परमेश्वर का निर्देशन है। यिर्मयाह उनतीस के चार से छह में लिखा है, उसमें लिखा था कि जितने लोगों को मैंने यरूशलेम से बंदी करके बेबीलोन में पहुंचवा दिया है, उन सबों से इस्राएल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यूँ कहता है, घर बनाकर उनमें बस जाओ, बारियाँ लगाकर उनके फल खाओ, विवाह करके बेटे बेटियाँ जन्माओ और अपने बेटों के लिए स्त्रियाँ ब्याह लो और अपनी बेटियाँ पुरुषों को ब्याह दो कि वे भी बेटे बेटियाँ जन्माएँ और वहाँ घटो नहीं वरन बढ़ते जाओ। बेबीलोन में बस जाओ, यह मत सोचो कि शीघ्र ही मुक्त किए जाओगे। भविष्य की योजना बनाओ, विवाह करके घर बसा लो, क्योंकि तुम्हें वहाँ लंबे समय रहना है। यिर्मयाह की पुस्तक उनतीस के सात पद में आगे लिखा है, परंतु जिस नगर में मैंने तुमको बंदी करा के भेज दिया है उसके कुशल का यत्न किया करो और उसके हित के लिए यहोवा से प्रार्थना किया करो, क्योंकि उसके कुशल से तुम भी कुशल के साथ रहोगे। ध्यान दीजिए, लिखा है उस नगर के कुशल का यत्न किया करो। जिस नगर में तुम हो उसके लिए प्रार्थना करो, अर्थात उन्हें विद्रोह नहीं करना है, वे वहाँ बस जाएँ और नियमों का पालन करें। तब यिर्मयाह उनतीस के दस में आगे लिखा है, यहोवा यूँ कहता है, बेबीलोन के सत्तर वर्ष पूरे होने पर मैं तुम्हारी सुधि लूँगा और अपना यह मनभावन वचन कि मैं तुम्हें इस स्थान में लौटा ले आऊँगा पूरा करूँगा। परमेश्वर उनके वहाँ रहने के वर्ष ठीक ठीक बता देता है, परंतु वह कहता है कि उसने उनको त्याग नहीं दिया है, वह उन्हें स्वदेश अवश्य लौटा लाएगा। अब हम आगे देखते हैं झूठे भविष्यद्वक्ताओं का भ्रम। बेबीलोन में भी उनके मध्य झूठे भविष्यद्वक्ता थे जो यिर्मयाह के पत्र को स्वीकार नहीं कर रहे थे कि वह परमेश्वर का संदेश है। उन्होंने यरूशलेम को पत्र लिखे कि परमेश्वर ने नया याजक नियुक्त किया है और यिर्मयाह को शांत करना होगा। यिर्मयाह उनतीस उसके तीस से बत्तीस पद में आगे लिखा है, तब यहोवा का यह वचन यिर्मयाह के पास पहुँचा कि सब बंदियों के पास यह कहला भेज, यहोवा नेहलामी शमायाह के विषय में यूँ कहता है कि शमायाह ने मेरे बिना भेजे तुमसे जो भविष्यवाणी की और तुमको झूठ पर भरोसा दिलाया है, इसलिए यहोवा यूँ कहता है, सुनो, मैं उस नेहलामी शमायाह और उसके वंश को दंड देने पर हूँ। उसके घर में से कोई इन प्रजाओं में न रह जाएगा। निश्चय ही परमेश्वर ने कहा कि इन झूठे भविष्यद्वक्ताओं पर दंड की घोषणा होगी। परमेश्वर इतिहास में अत्यधिक प्रभावी रूप में बात करता है। उसने यहूदा पर स्पष्ट कर दिया था कि उनकी दुर्दशा का कारण उनका पाप था। परमेश्वर बदलता नहीं। जी हाँ, वह पाप का दंड देता है। बहुत से लोगों का विचार है कि नए नियम का परमेश्वर पुराने नियम के परमेश्वर से भिन्न है। जी नहीं, वह वही परमेश्वर है। उसमें लेश मात्र भी परिवर्तन नहीं आया है। वह न तो बूढ़ा हुआ है और न ही उसने कोई नई बात सीखी है। वह वही परमेश्वर है। परमेश्वर ने इतिहास में ही नहीं, अपने वचन में भी चर्चा की है। सुनिए पतरस क्या कहता है। दूसरा पतरस एक के बीस पद में, पर पहले यह जान लो कि पवित्र शास्त्र की कोई भी भविष्यवाणी किसी के अपने ही विचारधारा के आधार पर पूर्ण नहीं होती। जी हाँ, कहता है पहले यह जान लो, अर्थात यह मुख्य बात है। जैसे कि पहली कक्षा में सीखने वाली बात, इस पद को दो मुख्य रूप में गलत समझा जाता है। आप किसी एक भविष्यवाणी को अलग करके उसका अध्ययन नहीं कर सकते हैं। आपको संपूर्ण भविष्यवाणी पढ़नी होगी। यह बात सच है, परंतु यह गद्यांश ऐसी शिक्षा नहीं देता है। कुछ लोगों का कहना यह भी है कि आपको भविष्यवाणी की व्याख्या करने का अधिकार नहीं है। इसके अनुसार तो परमेश्वर ने मुझे जो स्वतंत्रता दी है वह समाप्त हो जाती है। पतरस यह नहीं कह रहा है। वह परमेश्वर के प्रकाशन के अंतिम परिणाम के बारे में नहीं कह रहा है। वह उसके आरंभ की बात कर रहा है। धर्मशास्त्र की भविष्यवाणी आरंभ में व्यक्तिगत अर्थ निर्धारण के लिए नहीं थी। पुराने समय में भविष्यवाणी करने और लिखने वाले भविष्यद्वक्ता आपको अपने अवलोकन का निष्कर्ष नहीं सुना रहे थे। वे वही बात कहते थे जो परमेश्वर उनके मुँह से कहलवाना चाहता था। जब हम परमेश्वर के वचन के पास आते हैं तो हमें पहले उस स्थान पर आना है कि हम धूल में धराशायी हों। हमें मात्र अंगीकार ही नहीं करना है कि हम पापी हैं, हम नगण्य हैं, परंतु हमें अपने विचार, अपनी इच्छा और अपने दृष्टिकोण धूल में मिलाने होंगे और केवल सुनना है कि परमेश्वर क्या कहता है। यिर्मयाह के युग में हाकिमों, याजकों और भविष्यद्वक्ताओं की यही समस्या थी। आज हमारी भी यही समस्या है। प्रत्येक मनुष्य का अपना विचार है, वह अपना राग अलापता है, वह अपना ही विद्रोह का नारा लिए चलता है।
और वह अपनी सीमित बुद्धि के कारण ऐसा करता है। मेरे मित्रों, परमेश्वर सर्वज्ञानी है, उसके पास सब तथ्य हैं। वह संपूर्ण पृष्ठभूमि का ध्यान रखता है। विश्वास नहीं होता कि कुछ लोग परमेश्वर का न्याय करने की चेष्टा करते हैं। मूर्ख मनुष्य कहता है, प्रभु तू तो वहां है और मुझे विश्वास भी नहीं कि तू है। मुझे समझाना बहुत कठिन है क्योंकि मैं अति बुद्धिमान हूं और मेरी बुद्धि कहती है कि तू शायद वहां है भी नहीं, और यदि तू वहां है भी तो मैं तुझे ये बताना चाहता हूं कि तू गलत है। मेरे मित्रों, कैसा घमंड! यदि एक चींटी मेरी कुर्सी पर बैठकर मुझसे कहे, देख मुझे तो तेरे घर का नक्शा पसंद नहीं है और न ही फूल पौधे लगाने का तेरा तरीका पसंद है, मुझे तेरा भोजन भी पसंद नहीं है। आप जानते हैं कि मैं उस चींटी के साथ क्या करूंगा? मैं उसे कुर्सी पर से उछालकर पांव तले दबा दूंगा और वह मर जाएगी। परंतु परमेश्वर मनुष्य के लिए ऐसा अनुग्रहकारी है, वह हमें कुचल नहीं देता है। उसने हमें एक और अवसर दिया है। मेरे मित्रों, क्या आज आप अपने बारे में जानते हैं कि परमेश्वर आप पर भी अनुग्रह देता है ताकि आप भी बच जाएं? आज के इस वचन के द्वारा परमेश्वर आप सबों को बहुतायत से आशीष दे।
मित्रों, आज आपने देखा कि जब परमेश्वर के चुने हुए दास भविष्यवाणी करते हैं तब झूठे भविष्यवक्ता भी मनगढ़ंत बातें लोगों को बताने का काम करते हैं। यह एक बहुत ही खतरनाक स्थिति है। क्या आपको आज के संदर्भ में ये बातें नजर आती हैं? आज कितने प्रचारक और अगुए अपने मन की बातों को परमेश्वर की वाणी या भविष्यवाणी कहकर लोगों को भ्रमित करने का काम कर रहे हैं। व्यक्तिगत लाभ और प्रसिद्धि का यह सरल और छोटा रास्ता है। आज संसार ऐसे लोगों और प्रचारकों से भरा पड़ा है, पर एक विश्वासी होने के नाते हमें उन पर गहराई से विचार करना है और वचन के आधार पर उन्हें परखना है। वैसे तो वचन में सारी भविष्यवाणियां पूरी लिखी जा चुकी हैं और परमेश्वर का वचन संपूर्ण है, उसमें कुछ जोड़ने और घटाने की कुछ भी आवश्यकता नहीं है, पर लोग अपने मन से ऐसा करते पाए जाते हैं। आपने देखा कि जब परमेश्वर ने Jeremiah के द्वारा भविष्यवाणी की, तब केवल दो माह में ही झूठा भविष्यवक्ता हनन्याह मर गया। मित्रों, इस बात को सदा स्मरण रखें कि यदि कोई परमेश्वर के वचनों में कुछ काट छांट और जोड़ घटाना करता है तो वह परमेश्वर के दंड और शाप का सामना करता है। आपके और मेरे लिए भी यही संदेश है कि हम वचन को समझें और उस पर चलें, और जो भी प्रचार सामग्री हमारे पास आए या हमारे सामने आए उसे वचन के आधार पर परखें कि वह सत्य है या असत्य।
हमारा अध्ययन, ये अध्ययन इसी उद्देश्य से प्रसारित किया जाता है कि आप वचन का क्रमबद्ध अध्ययन करें और उसकी वास्तविकता को जानें। आइए हम परमेश्वर को इस अध्ययन के लिए धन्यवाद दें और वचन की सत्यता में जीवन यापन करें। आइए प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता परमेश्वर, हम धन्यवाद देते हैं आपके पवित्र वचनों के लिए, जो हमारे जीवन के हर एक पहलू में हमारी सहायता करता है कि हम जानें कि आप क्या चाहते हैं। प्रभु, आप जितना केयर हमारा करते हैं, जितना आप हमारे से प्रेम करते हैं, उतना कोई नहीं करता। इसलिए प्रभु, हम आपको धन्यवाद देते हैं कि आपने अपने वचन के द्वारा हमसे बातें किया है। प्रभु, इन बातों को होने दें कि हमारे सारे दर्शकों के हृदय में ये बनी रहें और इसके द्वारा वे अपने जीवन को जीते रहें। पिता, हमारे दर्शकों के जीवन में कौन सी ऐसी बात है जिसके लिए वे चिंतित और परेशान हैं? प्रभु, आप बेहतर जानते हैं, इसलिए हमारी विनती है पिता कि आप उनकी सहायता करें। विशेष तौर पर हमारे जवान बच्चों के लिए प्रार्थना करते हैं, आपका अनुग्रह, आपकी सुरक्षा उनके साथ हो। प्रभु, ये हमारे जवान बच्चे प्रभु संसार की हर एक परीक्षाओं में जयवंत हो और उन सब बातों में प्रभु दूर रहें जो कि आपके वचन के अनुसार नहीं है। उनकी सहायता करें पिता कि वे पवित्र और एक आदर्श जीवन जिए। धन्यवाद के साथ विनती प्रभु यीशु क्रिस्ट के नाम से मांगते हैं, आमीन। प्रिय दोस्तों, आज का अध्ययन आपको कैसा लगा? क्या आपके लिए इसमें कोई लाभ की शिक्षा थी? कृपया हमारे साथ इन बातों को साझा करें, क्योंकि हमें इसका इंतज़ार रहता है कि जानें कि कैसे वचन आपके जीवन को प्रभावित कर रहा है। अगले प्रसारण में इस अध्ययन को आगे बढ़ाएँगे। तब तक परमेश्वर के साथ बने रहें, उसके वचन पर चलते रहें और उसके नाम की महिमा करते रहें। प्रभु आपको आशीष दे।
आइए अब हम प्रश्न को देखें। पिछले प्रश्न का उत्तर है सी, 490 वर्ष। लगभग 490 वर्षों तक इसराइल द्वारा विश्राम वर्ष का पालन नहीं किया गया था। आज के अध्ययन पर आधारित प्रश्न है, जब यिर्मयाह ने भविष्यवाणी किया तब सारे लोग उसके विरुद्ध हो गए, पर खाली स्थान ने उसका पक्ष लिया। ए राजा, बी हाकिमों, सी याजकों, डी आम जनता। मित्रों, इस प्रश्न का उत्तर हमें कल सुबह छह बजे से पहले विकल्प ए, बी, सी या डी के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ nine six five one four three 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 nine seven पर sms या व्हाट्सएप करें। सभी विजेताओं को विशेष पुरस्कार प्रदान किए जाएँगे। धन्यवाद।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।